BHASHA SANGAM में सभी का हार्दिक स्वागत है। हिंद देश के निवासी सभी जन एक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है, रंग रूप वेश भाषा चाहे अनेक है। यह विविधता में एकता हमारी पहचान है। हमारे भारत में बाईस भाषाएं मुख्यतः बोली जाती है। इनके प्रचार प्रसार और बहुभाषी भारत का परिचय छात्रों को कराने हेतु एक भारत श्रेष्ठ भारत उपक्रम के अंतर्गत आयोजित BHASHA SANGAM कार्यक्रम में सभी भारतीय भाषाओं की जानकारी हम ले रहे हैं।
आज हम odia भाषा के कुछ वाक्य सीखने वाले हैं। अतः हम आदरणीय प्रधानाचार्य जी, गुरुजन वर्ग एवं सभी सहपाठियों से अनुरोध करते हैं कि odia में बोले गए वाक्य हमारे साथ दोहराएं।
In English we say hello. In Hindi we say namaste.
In Odia we say namaskar.
In English we say what is your name. In Hindi we say आपका नाम क्या है।
In Odia we say आपका नाम कौन।
In English we say my name is Lakshmi. In Hindi we say मेरा नाम लक्ष्मी है।
In Odia we say मोर नाम Lakshmi.
In English we say how are you. In Hindi we say आप कैसे हैं।
In Odia we say अपन केमिति अछंती।
In English we say I am fine. In Hindi we say मैं ठीक हूँ।
In Odia we say मु भल अच्छी। Odia में हम ये सब वाक्य इस प्रकार कहेंगे। नमस्कार, आपनक का आपनक नाम कौन? मोर नाम लक्ष्मी। अपन केमिति अछंती? मु भल अच्छी।
Odia भारत के ओडिशा प्रांत में बोली जाने वाली भाषा है। यह यहाँ के राज्य सरकार की राजभाषा भी है। भाषाई परिवार के तौर पर odia एक आर्य भाषा है। नेपाली, बांग्ला, असमिया और मैथिली से इसका निकट संबंध है।
उड़ीसा की भाषा और जाति दोनों ही अर्थों में odia शब्द का प्रयोग होता है। इसकी लिपि का विकास भी नागरी लिपि के समान ही ब्राह्मी लिपि से हुआ है।
Odia भाषा से संबंधित राज्य उड़ीसा में ऐतिहासिक जगन्नाथपुरी, जो चार धाम में से एक प्रमुख धाम है, वह स्थित है। भौगोलिक चिल्का सरोवर भी उड़ीसा में ही विद्यमान है। यह odia भाषी राज्य प्रतिवर्ष चक्रवात से जूझता है। ये इसकी भौगोलिक एवं ऐतिहासिक विशेषताएं हैं। धन्यवाद।